अयोध्या की ओर रवानगी शुरू हो चुकी है। जगह जगह राम के नारे गूंजने लगे हैं। राम की नगरी में तैयारियां जोरों पर हैं। पच्चीस नवंबर की बैठक के लिए साधु संत भी जमा होने लगे हैं। यानी राम मंदिर के लिए लोगों का धैर्य जवाब देने लगा है और सत्तारूढ़ पार्टी पर दबाव दोगुना होने लगा है। शायद यही वजह है कि बीजेपी बार बार मंदिर के वादे कर रही है और कांग्रेस इसे झांसा बता रही है।
अयोध्या में जहां रामलला विराजमान है, वही स्थान पर भव्य राम मंदिर बने, इसके लिए भारतीय जनता पार्टी कटिबद्ध है और ये हमारा देश की जनता को वादा है। इसमें से इसमें एक इंच भी वापस आने का कोई सवाल ही नहीं।
राम मंदिर से भारतीय जनता पार्टी का दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। ये सिर्फ राम भगवान को, राम मंदिर के मुद्दे को चुनाव के लिए, वोट बटोरने के लिए भुनाना चाहते हैं।
राम मंदिर को लेकर बीजेपी की मुश्किलें एक नहीं कई हैं। शिवसेना ने मुद्दा हथियाने की दौड़ शुरू कर दी है। एक तरफ ट्रेन में भर भर कर शिव सैनिक अयोध्या की ओर रवाना हो रहे हैं,
शिवसेना पार्टी प्रमुख उद्धव ठाकरे के अयोध्या दौरे के लिए शिवसेना पार्टी ने पूरी तरह से कमर कस ली है। मुंबई से सैकड़ों की तादाद में शिवसेना कार्यकर्ता अयोध्या जाने के लिए तैयार है।
तो दूसरी ओर शिवसेना के कप्तान शिवाजी की जन्मस्थली पर पहुंच गए। पुणे के शिवनेरी किले की मिट्टी को उद्धव ठाकरे ने कलश में भरा और मिशन अयोध्या का बिगुल फूंक दिया। शिवसेना प्रमुख चौबीस नवंबर को अयोध्या पहुंचेंगे और राम मंदिर को लेकर साधु संतों से मुलाकात करेंगे।
जर का अच्छे दिन हा जुमला होता, प्रत्येकाच्या खात्यात पंधरा लाख लाख रुपये येणार हा जुमला होता, तर राम मंदिर हा सुद्धा जुमला आहे का? ह्याचा एकदा सोक्षमोक्ष लावून टाका ना काय तो.
इस बीच यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने इकबाल अंसारी के उस बयान का स्वागत किया है जिसमें उन्होंने कानून के रास्ते राम मंदिर का समर्थन किया था।
अच्छा है, बयान स्वागत योग्य है।
तय मानिए, उद्धव के अयोध्या दौरे और पच्चीस नवंबर की बैठक के बाद मामला और गरमाएगा। लेकिन यह भी हकीकत है कि मामला सुप्रीम कोर्ट में है।